हे दोस्तों, मेरा नाम है Amit कुकरेजा, आप देख रहे हो TheAndroidRush YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ यहाँ पर Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max smartphone के बारे में। जी हाँ दोस्तों, दो हफ्ते पहले यहाँ पर गाइस इन दोनों डिवाइसेस के लिए जो है एक नया अपडेट पुश करा था Xiaomi team ने, जो कि था यहाँ पर गाइस MIUI 13.0.5.0 का एक नया अपडेट। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको इस अपडेट की जो है कंप्लीट डिटेल्स देने वाला हूँ कि आपको इस अपडेट के साथ क्या क्या बग फिक्सेस देखने को मिले, क्या बेंचमार्क स्कोर्स हैं, इसके अलावा क्या इस अपडेट को करने के बाद आपके डिवाइस का कैमरा सेंसर डेड होगा कि नहीं, वो भी यहाँ पर बात करेंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर आपको इस अपडेट का पूरा रिव्यू देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम फोकस करने वाले हैं यहाँ पर Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max smartphone MIUI 13.0.5.0 update complete review के ऊपर। तो गाइस अगर आपके पास भी Redmi Note 10 Pro या फिर Pro Max smartphone है तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। बाकी दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिकमेंडेशन, अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हो तो मेक श्योर करिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो इसी तरह के Redmi Note 10 Pro और Pro Max smartphone के रिलेटेड और भी वीडियोस देखने के लिए। और हाँ दोस्तों, इसी के साथ यहाँ पर बेल आइकन को क्लिक करके यहाँ पर ऑल ज़रूर से सेलेक्ट कर लेना ताकि आपको फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशंस भी जो है टाइम टू टाइम आ जाएँ। तो भाई अब कंटिन्यू करते हैं गाइस हमारे टॉपिक की तरफ। तो गाइस सबसे पहले तो बात कर लेते हैं यहाँ पर गाइस मेन सेटिंग्स के बारे में। तो यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर सबसे पहले तो आप जनरल डिटेल्स देख सकते हो। यहाँ पर जो लास्ट अपडेट आया था MIUI 13.0.5.0 का, वो एक स्टेबल अपडेट था। आप यहाँ पर बिल्ड की जो डिटेल्स है देख सकते हो। इसके अलावा चेंज लॉग के अंदर Xiaomi ने यहाँ पर सिर्फ यही एक चीज़ हाईलाइट करी थी कि यहाँ पर जो आपको सिक्योरिटी पैच है वो यहाँ पर जुलाई 2022 का देखने को मिल जाएगा इस अपडेट को करने के बाद। इसके अलावा गाइस यहाँ पर Xiaomi ने जो है कोई भी चीज़ हाईलाइट नहीं करी है अपडेट लॉग के अंदर। बाकी दोस्तों इसके अलावा अगर मैं कुछ बग फिक्सेस या फिर इम्प्रूवमेंट्स की बात करूँ तो यहाँ पर गाइस काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स वगैरह आई हैं, काफ़ी ज़्यादा ऐप्स को भी जो है Xiaomi ने यहाँ पर अपडेट कर दिया है। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे गाइस यहाँ पर जनरल चेंजेस के साथ कि क्या ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर क्या कुछ चेंजेस आए हैं। तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर गाइस यहाँ पर आपको कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा। जो क्लॉक के स्टाइल्स हैं अभी भी वो बिल्कुल सेम है। इसके अलावा अगर डिस्प्ले आइटम्स की बात करें तो यहाँ पर भी अभी भी आपको टेन सेकेंड्स की जो लिमिट है यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इसके बाद अगर मैं बात करूँ गाइस यहाँ पर इसके अंदर ही यहाँ पर क्लॉक फॉर्मेट्स वगैरह की, तो वहाँ पर भी आपको कोई मेजर चेंज देखने को नहीं मिलेगा। एंड यहाँ पर इसके अलावा अगर अब हम बढ़े यहाँ पर डिस्प्ले के अंदर, तो गाइस डिस्प्ले के अंदर अगर आप अब यहाँ पर डार्क मोड को ऑन करते हो एंड अब अगर आप जाओगे मोड डार्क मोड ऑप्शंस के अंदर, तो अब आपका ये जो ऑप्शन है प्रॉपर तरीके से काम करने लग जाएगा। क्योंकि भाई जो फर्स्ट MIUI 13 का अपडेट आया था एंड सेकंड MIUI 13 का अपडेट, उसके अंदर ये चीज़ बिल्कुल भी काम नहीं कर रही थी because of Android 12। लेकिन गाइस अब Xiaomi ने जो है इसको फिक्स कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो इन सारी ऐप्स के अंदर जो है अब आप यहाँ पर फोर्सफुली डार्क मोड को एनेबल कर सकते हो। एंड अगर आप इनके टॉगल्स को यहाँ पर ऑफ कर दोगे तो यहाँ पर डार्क मोड जो है काम नहीं करेगा।
बहुत सारे यूज़र्स जब भी यहाँ पर MIUI 13 update करने के बाद अमेज़न या फिर कोई भी थर्ड पार्टी ऐप यूज़ कर रहे थे तो भाई वहाँ पर क्या हो रहा था कि भाई डार्क मोड फोर्सफुली एक्टिवेट हो जा रहा था। जैसे कि आप देख सकते हो अभी मैंने यहाँ पर डार्क मोड को एक्टिव रखा है, लेकिन अब अगर मैं यहाँ पर अमेज़न के अंदर जाऊँगा तो यहाँ पर मुझे कोई भी डार्क मोड देखने को नहीं मिल रहा। तो यहाँ पर ऐप जो है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से काम कर रहा है, लेकिन अगर आपको इसके ऊपर डार्क मोड को फोर्सफुली Enable करना है तो इस टॉगल को ऑन कर लो। एंड अब अगर मैं जाऊँगा यहाँ पर गाइस अमेज़न के ऊपर तो आप देख सकते हो अमेज़न का जो ऐप है डार्क मोड के अंदर कन्वर्ट हो चुका है। तो इस तरीके से आप अनसपोर्टेड ऐप्स के ऊपर भी जो है डार्क मोड को इस तरीके से फोर्स कर सकते हो। तो जिस ऐप के लिए आपको डार्क मोड Enable करना है बस उसके लिए यहाँ पर आकर उस टॉगल को ऑन कर लो। इसके अलावा यहाँ पर कुछ और ऑप्शंस भी अवेलेबल है कि आप अपने जो वॉलपेपर है और जो टेक्स्ट वगैरह है उसको भी ऑप्टिमाइज़ कर सकते हो डार्क मोड के हिसाब से। तो इन दोनों टॉगल्स को भी आप चाहो तो यहाँ पर ऑन कर सकते हो। तो भाई यहाँ पर डार्क मोड के अंदर Xiaomi ने ज़रूर से कुछ ना कुछ बग फिक्सेस किए हैं। एंड यहाँ पर इसके अलावा गाइज अगर मैं रिफ्रेश रेट की बात करूँ तो रिफ्रेश रेट के अंदर अभी भी आपको यहाँ पर पुराना यूआई देखने को मिल रहा है। यहाँ पर Xiaomi ने कोई भी मेजर चेंज नहीं करा। इसके अलावा नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल्स की बात की जाए तो यहाँ पर आपका जो Control Centre है वो अभी भी आपको यहाँ पर पुराना ही देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर आपको अभी भी पुराना Control Centre देखने को मिल रहा है। आप चाहो तो यहाँ पर इस वाले Control Centre को यूज़ कर सकते हैं या फिर आप ओल्ड वर्जन जो ये आपको ट्रेडिशनल देखने को मिलता है उसको यूज़ कर सकते हैं। तो आप दोनों में से जो चाहे Control Centre जो है यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपका जो लॉक स्क्रीन के ऊपर आइटम शो का ऑप्शन है उसको भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो। एंड यहाँ पर स्टेटस बार का जो ऑप्शन है वो भी यहाँ पर अवेलेबल है। इसको भी आप चाहो तो अपने हिसाब से थोड़ा बहुत कस्टमाइज़ कर सकते हो। इंटरनेट स्पीड को Enable करना हो तो इसको ऑन कर लो। एंड बैटरी परसेंटेज वगैरह की चीज़ें भी जो है यहीं पर अवेलेबल हैं। इसके बाद गाइज अगर मैं बात करूँ होम स्क्रीन के अंदर तो गाइज होम स्क्रीन के अंदर जो आपका System Launcher है वो यहाँ पर अब अपडेट हो चुका है। यहाँ पर अब आपको यहाँ पर एनिमेशन स्पीड का जो ऑप्शन है बाय डिफ़ॉल्ट देखने को मिल जाएगा। आप इन तीनों ऑप्शंस में से एनिमेशन स्पीड को जो है चूज़ कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पर रिलैक्स पर रखूँगा तो गाइज यहाँ पर होगा क्या कि जो एनिमेशन की जो स्पीड होगी वो काफ़ी स्मूथ होगी। एंड अगर मैं बैलेंस पर सेट करूँगा तो एनिमेशन थोड़े बहुत फास्ट हो जाएंगे डिवाइस के ओवरऑल रिसोर्सेज के हिसाब से। अगर रैम ज़्यादा अवेलेबल होगा, रिसोर्सेज अवेलेबल होंगे तो यहाँ पर एनिमेशन जो है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ होंगे। लेकिन अगर मैं यहाँ पर समझो इसको सेलेक्ट कर लूँ फास्ट के ऊपर तो ये देख सकते हो कुछ एनिमेशन जो है कुछ काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फास्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पर जो बेसिकली आपका जो रिलैक्स वाला ऑप्शन है एनिमेशंस को काफ़ी ज़्यादा तरीके से शो करेगा। अगर मैं बैलेंस पे सेट करूँगा तो ये डिवाइस के रिसोर्सेज के ऊपर डिपेंड होगा कि भाई एनिमेशन कितने ज़्यादा स्मूथ होंगे। एंड फास्ट के अंदर एनिमेशन जो है फुल्ली फास्ट हो जाएंगे। बाकी जेस्चर्स के अंदर अभी भी ऑप्शन सेम ही है, यहाँ पर कोई भी चेंज नहीं करा। बटन्स के अंदर भी सारी चीज़ें सेम है, यहाँ पर आपको सेम ही button shortcuts, automatically disable navigation button, same ही सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर आपके पास एक और नया ऑप्शन अवेलेबल है इस नए अपडेटेड System Launcher के अंदर, जो कि है गाइस डोंट शो टेक्स्ट का।
अब आप चाहो तो गाइज आप अपने ऐप आइकन के जो टेक्स्ट है उसको हाइड कर सकते हो। अब अगर मैं इसको ऑफ कर दूँ तो आप देख सकते हो होम स्क्रीन के ऊपर अगर मैं जाऊँगा तो यहाँ पर सारे ऐप के जो नाम है मुझे देखने को मिल रहे हैं। लेकिन अब अगर मैं जाऊँ फिर से सेटिंग्स के अंदर डोंट शो टेक्स्ट को ऑन कर दूँ तो आप देख सकते हो गाइज यहाँ पर सभी का जो टेक्स्ट है गायब हो चुका है। एंड इस तरीके से गाइज आप यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को जो है कुछ चेंज कर सकते हो। बाकी यहाँ पर गाइज जो सारे ऑप्शन है सेम ही है, show memory status, arrange item in recent tab, इसके अलावा ब्लर प्रीव्यूज़ का भी यहाँ पर ऑप्शन बिल्कुल सेम ही है। तो होम स्क्रीन के अंदर गाइज इसके अलावा कुछ मेजर चेंजेस नहीं है, आपको छोटे मोटे चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। बाकी अगर मैं होम स्क्रीन लॉन्चर की जो है विजेट्स की बात करूं तो यहाँ पर विजेट्स के अंदर आपको अभी भी ये वाला जो विजेट्स का सपोर्ट है देखने को नहीं मिल रहा, लेकिन अगर आप चाहो तो इस वाले विजेट सपोर्ट को जो है Enable कर सकते हो। इसके लिए बस आपको मेरा लेटेस्ट System Launcher वाला जो वीडियो है उसको चेक करना है। लेटेस्ट System Launcher का वीडियो जो है जल्दी चैनल के ऊपर आने वाला है, तो भाई मेक श्योर करके आप चैनल के साथ कनेक्टेड रहें। इसके अलावा गाइज अब अगर हम फोकस करें कुछ और चीज़ों के ऊपर, जैसे कि बैटरी के ऊपर, तो बैटरी की जो सेटिंग्स है वो भी बिल्कुल सेम ही है। आप देख सकते हो यहाँ पर कोई भी मेजर चेंज नहीं करा है Xiaomi ने। यहाँ पर आपको वही टेम्परेचर और चार्जिंग इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। एंड बैटरी बैकअप की वैसे बात करूँ इस अपडेट के साथ तो गाइस बैटरी बैकअप काफ़ी ज़्यादा आपको डिसेंट देखने को मिलेगा। नॉर्मल यूज़ के अंदर आपको सिक्स टू सेवन आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिल जाएगा। अगर आप हैवी यूज़र हो तो आपको फोर टू फाइव आवर्स का आराम से स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिल जाएगा। अगर चार्जिंग टाइम की बात कर लूँ तो गाइस यहाँ पर आपका जो चार्जिंग टाइम है वो होगा तकरीबन यहाँ पर one hour twenty five minute से लेकर वन आवर थर्टी फाइव मिनट्स, तो डेढ़ घंटा आपको लग जाएगा ओवरऑल इस डिवाइस को फुल चार्ज करने के अंदर। मेरे इसके मेरे केस के अंदर गाइज यहाँ पर मैंने अपने डिवाइस को वन टू हंड्रेड परसेंट जब चार्ज करा था तो मुझे यहाँ पर one hour twenty nine minutes का टाइम लगा था। तो आप अपने डिवाइस का टाइम मुझे कमेंट करके ज़रूर से बता सकते हो कि भाई आपने अपने डिवाइस को जब फुल चार्ज करा तो आपको कितना टाइम लगा। इसके बाद गाइज यहाँ पर एडिशनल सेटिंग्स के अंदर भी कुछ मेजर चेंज नहीं है। मेमोरी एक्सटेंशन की बात करूँ तो आपको अभी भी यहाँ पर टू जी बी का ही ऑप्शन देखने को मिल रहा है। एंड ये जो टू जी बी रैम है आपका ये डिपेंड करेगा आपके स्टोरेज के ऊपर। अगर आपके पास सिक्सटी फोर जी बी है तो वहाँ पर आपको वन जी बी का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आपके पास वन ट्वेंटी एट जी बी है तो यहाँ पर आपको टू जी बी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बाकी दोस्तों बहुत सारे यूजर्स का अभी भी ये डाउट होगा कि भाई क्या हमें यहाँ पर इसके इस अपडेट के साथ MIUI का डायलर देखने को मिला है कि नहीं। तो भाई MIUI का डायलर जो है अब आपको यहाँ पर कभी भी देखने को नहीं मिलेगा, because Xiaomi ने जो है अब यहाँ पर परमानेंटली जो है सभी फ़ोन्स के अंदर गूगल डायलर को ही डालना स्टार्ट कर दिया है। तो गूगल डायलर ही अब यहाँ पर फ्यूचर है आप सभी Xiaomi smartphones का। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ यहाँ पर ऐप्स के अंदर अनइंस्टॉल सिस्टम ऐप्स की, तो यहाँ पर अभी भी आप अपनी सिस्टम एप्लीकेशन को जो है अनइंस्टॉल नहीं कर सकते। एग्जांपल के लिए अगर मैं यहाँ पर कैलकुलेटर के ऐप इन्फो के अंदर जाऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको अनइंस्टॉल अपडेट्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, ना कि अनइंस्टॉल ऐप का। तो अनइंस्टॉल सिस्टम ऐप जो है अभी भी काम नहीं कर रहा। मुझे लगता है भाई Xiaomi को जो है इस ऑप्शन को यहाँ पर परमानेंटली हटा देना चाहिए, क्योंकि भाई चाइना के अंदर तो भाई।
काफ़ी आते हैं MIUI के ऊपर, लेकिन भाई Xiaomi जो है इंडिया के ऊपर या फिर ग्लोबल रोम के ऊपर इतने ज़्यादा फीचर्स नहीं लेकर आता। तो Xiaomi से बस एक ही रिक्वेस्ट है कि भाई इतनी ज़्यादा पार्शलिटी क्यों इंडिया और ग्लोबल रीजन के साथ। बाकी दोस्तों यहाँ पर मैंने बेंचमार्क स्कोर्स को भी जो है कैप्चर करा है गीक बेंच 5 के ऊपर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गीक बेंच 5 के कुछ बेंचमार्क स्कोर्स। सिंगल कोर के अंदर आपको 471 का स्कोर देखने को मिलेगा एंड मल्टी कोर 1540 का स्कोर यहाँ पर अवेलेबल है आपके स्क्रीन के ऊपर। एंड बेंचमार्क स्कोर्स काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है। बाकी मुझे आप लोग बताओ आपके डिवाइस के ऊपर बेंचमार्क स्कोर्स कैसे निकल कर आ रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अब अगर हम बात करें कैमरा सेंसर की, तो भाई कैमरा सेंसर मेरा डिवाइस का जो है बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है। आप देख सकते हो सारे सेंसर्स बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहे हैं। अल्ट्रा वाइड हो गया, मैक्रो हो गया एंड वीडियो मोड भी जो है यहाँ पर बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है। एंड यहाँ पर आपका जो फ्रंट कैमरा है वो भी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से वर्क कर रहा है। यहाँ पर कुछ यूजर्स ने भाई मुझे लास्ट वीडियो के अंदर कमेंट करके बोला था कि भाई मैंने फ्रंट कैमरा क्यों नहीं दिखाया, तो भाई ये लो भाई फ्रंट कैमरा भी देख लो। तो दोस्तों कैमरा सेंसर जो है बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है, तो आप बेझिझक इस अपडेट को जो है अपने डिवाइस के ऊपर इंस्टॉल कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आज के इस रिव्यू वीडियो के लिए यहाँ पर इतना ही रखते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको आज का ये Full Review जो है इस अपडेट का पसंद आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट लगता है या फिर अगर आपको लगता है मैंने कोई भी चीज़ मिस कर दी है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बता देना, मैं आपको यहाँ पर ज़रूर से रिप्लाई दे दूँगा या फिर मैं ट्राई करूँगा। अगर आपकी कोई स्पेशल रिकमेंडेशन रही तो मैं इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो लेकर आ जाऊँ। बाकी दोस्तों मेक श्योर करिए आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल के ऊपर अगर आप पहली बार आए हो तो मेक श्योर करिए आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो इसी तरह के और वीडियोस के लिए। बाकी दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए यहाँ पर इतना ही रखते हैं। तो गाइस मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो के अंदर।